हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और कैसे हो आप सभी? आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपन निरंतर अपनी पढ़ाई जारी रख रहे होंगे, है ना। दिल ना उम्मीद नहीं ना काम ही तो है, दिल ना उम्मीद नहीं ना काम ही तो है, लंबी है गम की शाम तो क्या शाम ही तो है, ये समय भी गुजर जाएगा। आज अपन इस दूसरे नए टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। आज अपन देखने वाले राजस्थान के लोक देवताओं में भी ऐसे लोक देवताओं के बारे में चर्चा करने वाले हैं, है ना, जिनके बारे में कहा जाता है कि जग जननी जन्मियो कुंवर कल्ला राठौड़, आन बान पर घर छोड़ियो आयो गढ़ चित्तौड़। अपन ऐसे वीर योद्धा के बारे में चर्चा करने वाले जिनको चार हाथों वाले लोक देवता कहा गए हैं, जिनको केहर बाल ब्रह्मचारी आदि नामों से जाना जाता है। ऐसे वीर योद्धा के बारे में चर्चा करने वाले जिनका सर धड़ से अलग होने के बाद भी लड़ते रहे, जिनकी प्रशंसा अकबर ने स्वयं की थी, ऐसे वीर योद्धा के बारे में अपन चर्चा करने वाले। तो ऐसे वीर योद्धा कौन है, उनके अपन बातें कर चर्चा करें तो वही वीर योद्धा है वीर कल्लाजी राठौड़। अपन वीर कल्लाजी राठौड़ के बारे में चर्चा करने वाले, देखने वाले वीर कल्लाजी राठौड़ का जन्म कहाँ हुआ है, हाँ, इनके किन किन उपनामों से जाना जाता है, ये कब वीर गति को प्राप्त हुए, इन्होंने ऐसा क्या किया है कि इनको लोग लोक देवता की उपाधि मिली है, तो अपन इनको देखने वाले हैं। ठीक है, कल्लाजी राठौड़ इनका जन्म कहाँ होता है? तो कल्लाजी राठौड़ का जन्म होता है पंद्रह सौ चौवालीस के अंदर। इनका जन्म कब होता है? पंद्रह सौ चौवालीस के अंदर मेड़ता नागौर के अंदर इनका जन्म होता है। पंद्रह सौ चौवालीस मेड़ता नागौर के अंदर इनका जन्म होता है। इनके उपनाम की बात करें, इनके उपनाम क्या क्या है? तो इनके उपनाम है केहर बाल ब्रह्मचारी, है ना, कमध्वज कल्याण, है ना, शेषनाग के अवतार और चार हाथों वाले लोक देवता। चार हाथों वाले लोक देवता किसने कहा है? तो वो कहा है अकबर ने। किसने कहा है? अकबर ने कहा है चार हाथों वाले लोक देवता, है ना। और इनके पिता कौन है? पिता है जयमल, जयमल के भाई आसकरण। ना, जयमल मेड़तिया वही जयमल मेड़तिया है जो चित्तौड़ के सेनापति होते हैं, जो कि चित्तौड़ के तीसरे शाके में जब अकबर आक्रमण करता है तब चित्तौड़ के सेनापति कौन होते हैं? तो यही होते हैं जयमल मेड़तिया। ये इनके चाचा जी होते हैं, कल्लाजी राठौड़ के चाचा जी जयमल मेड़तिया। इनके भाई थे आसकरण, उनके पुत्र थे कल्लाजी राठौड़। इनकी पत्नी का नाम था कृष्णकांता, जो शिवगढ़ के शासक कृष्ण सिंह की पुत्री थी। इनकी पत्नी का नाम क्या था? इनकी पत्नी का नाम था कृष्णकांता। तो शिवगढ़ के शासक कृष्ण सिंह की पुत्री थी। और उनकी बुआ जो होती है मीराबाई, ये मीराबाई के जो है उनके पीयर्स के संबंधित है ना, जो इनका गांव मतलब इनका पिताजी है उनके उन, उनके परिवार से संबंधित है ये कल्लाजी राठौड़। अपन इनके थोड़े जीवन के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि इनका जीवन कैसे कहा रहा है, इनको लोक देवता क्यों कहा गया है, इन्होंने ऐसा क्या किया है ताकि ये लोक देवता की श्रेणी में आए। तो इनकी चर्चा करें अपन तो ऐसा कहा जाता है कि जब इनका विवाह हो रहा था शिवगढ़ के शासक कृष्ण सिंह की पुत्री से कृष्णकांता से, तो ये विवाह करने के लिए बारात लेकर सज धज के जाते हैं शिवगढ़। और शिवगढ़ जब तोरण के लिए अपनी तलवार निकालते हैं और तोरण जैसे मारने वाले होते हैं, तब मेवाड़ के जो एक सैनिक आता है, जो चित्तौड़ दुर्ग के जो सेनापति जयमल मेड़तिया, उनका एक सैनिक आता है और उनसे कहता है आकर कि चित्तौड़ पर अकबर ने आक्रमण कर दिया है और जयमल मेड़तिया है, उन्होंने आपको शीघ्र ही युद्ध के लिए बुलाया, युद्ध होने वाला है चित्तौड़ मुसीबत में और आपको शीघ्र ही चलना पड़ेगा। तब ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने बिना किसी देरी के जो तलवार निकाली थी तोरण मारने के लिए, वो वापस अपने म्यान में रख लेते हैं और उसी वक्त वहां से निकल पड़ते हैं। जो इनकी पत्नी है कृष्णकांता, उनके गले में वरमाला रखकर कहते हैं कि मैं आपसे मिलने आऊँगा। इनको मिलने का वचन देकर वहाँ से चित्तौड़ दुर्ग आ जाते हैं। चित्तौड़ दुर्ग जो चित्तौड़ के महाराणा थे उदय सिंह, वो उनको पहले ही पता चल, चल जाता है कि चित्तौड़ पर आक्रमण करने वाला अकबर, तो वो चित्तौड़ को छोड़कर गोगुंदा की पहाड़ियों में चले जाते हैं और चित्तौड़ दुर्ग जयमल मेड़तिया को सौंप देते। जयमल मेड़तिया जो कि मेड़ता के शासक होते हैं, पंद्रह सौ बासठ में अकबर इनका आक्रमण करके इनसे मेड़ता छीन लेता है, तो ये उदय सिंह की शरण में आ जाते हैं, यहाँ पर चित्तौड़ में आ जाते हैं। तो चित्तौड़ के जो सेनापति होते हैं वो जयमल मेड़तिया होते हैं, इनके साथ देने वाले होते हैं फत्ताजी सिसोदिया, है ना, फत्ताजी सिसोदिया, ये उनका साथ देते हैं। और जयमल मेड़तिया वो सेनापति होते हैं और उनका साथ देने के लिए कल्लाजी राठौड़ भी आ जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब अकबर को पता चलता है कि चित्तौड़ दुर्ग में जो महाराणा उदय सिंह वो है ही नहीं, वो तो गोगुंदा की पहाड़ियों में चले गए और चित्तौड़ दुर्ग की रक्षा जयमल मेड़तिया कर रहा है, तो वो जयमल मेड़तिया को ऐसा कहते हैं कि जो उनको जब अकबर को पता चलता है वो खुश होता है और कहता है कि ये सब तो पहले बताना चाहिए था कि अकबर में अगर चित्तौड़ दुर्ग में महाराणा उदय सिंह है ही नहीं, जयमल मेड़तिया और क्या उनको तो कैसे भी लोभ देकर समझा देंगे, वो तो अपने दुर्ग उनको उनका मेड़ता देंगे तो वो मेड़ते में चले जाएंगे और चित्तौड़ दुर्ग अपने हवाले करते। तो वो अकबर होता है वो जयमल मेड़तिया के पास संदेश भिजवाता है और कहता है कि आप अपना जो मेड़ता है वो रख लीजिए, आपके जो राजा हैं उदय सिंह वो तो यहाँ है ही नहीं, आप किस दुर्ग की रक्षा कर रहे हो, ये दुर्ग हमारे हवाले कर दिए, हमें सौंप दीजिए और आप अपने मेड़ता में चले जाइए, हम आपको कुछ भी नहीं कहेंगे। ऐसा वो जयमल मेड़तिया के पास संदेश भिजवाता है अकबर। तो जयमल मेड़तिया जब ऐसा सुनता है और कहता है तो उनको प्यारा सा रिप्लाई देता है अकबर को। अकबर को जयमल मेड़तिया कहता है कि हे गढ़ मारो हूँ धणी मुँह, हे गढ़ मारो हूँ धणी मुँह, असुर फिरे किम आन, ऊंचा जो त्रिकुटरी दीदी मने दीवान। ऐसा प्यारा सा रिप्लाई करते हैं कि ये गढ़ मेरा है और इसका धनी मैं हूँ, क्योंकि जो चित्तौड़ के जो दीवान है, जो एकलिंग महाराज के एकलिंग महाराज के दीवान है, उन्होंने इस दुर्ग की चाबियां हैं, दुर्ग की रक्षा का जो दायित्व है वो मुझे सौंप के इसकी रक्षा करना मेरा धर्म बनता है। ऐसा करके वो वापस मना कर देते हैं। तो फिर चित्तौड़ उनको थोड़ा और लाभ देता है कि क्यों ना उनको मेड़ता के साथ साथ नागौर की भी जागीर दी जाए, तो ऐसे मान जाएंगे। तो फिर वो चित्तौड़ फिर वो संदेश भेजता है कि आप जयमल जी आप मेड़ता के साथ ऐसा करो कि आप नागौर भी रख लो और आप अपने क्षेत्र में चले जाओ, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, हम आपसे मनसब भी नहीं लेंगे, हम आपसे कर वर कुछ नहीं लेंगे। लेकिन फिर जो जयमल मेड़ते होते हैं वो उनको फिर प्यारा से एक रिप्लाई करते और कहते हैं कि भूख ना मेटे मेड़ तो ना मेठे नागौर, भूख ना मेटे मेड़ तो ना मेटे नागौर, रजवट भूख अनोखड़ी मरिया मिटे चित्तौड़। वो कहते हैं कि मैं ना तो मेरी भूख मेड़ता से मिटने वाली है और ना ही मेरी भूख नागौर से मिटने वाली है। ये तो रजवट, ये रज तो राजपूतों की भूख है, ये तो मरने मिटने से ही मिटने वाली है ना, ये तो वीर शौर्य की भूख है, तो ऐसे ही नहीं मिटने वाली है। तब अकबर जब अपने सारे प्रयास फेल हो जाते हैं तो वो चित्तौड़ पर आक्रमण करने की सोचता है और रोजाना अपनी तोपों के द्वारा चित्तौड़ दुर्ग का आक्रमण कराता है। तो दिन में जो चित्तौड़ की दुर्ग की जो दीवारें तोड़वाता है अकबर, वो रात में जयमल मेड़तिया वापस चुनवा देते हैं, है ना। दिन में जो अकबर दीवारें तोड़ता है चित्तौड़ दुर्ग की, वो रात में रात में जो जयमल मेड़तिया होते हैं वो वापस अपने सैनिकों द्वारा चुनवा देते हैं। तो फिर एक दिन ऐसा होता है कि जब चित्तौड़ चित्तौड़ की एक दीवार टूट जाती है और उसको जयमल मेड़तिया वो चुनवा रहे थे। तब अकबर उनको देख लेता है और अपने संग्राम नामक बंदूक से गोली चलाता है, जो कि जयमल मेड़तिया के पाँव में जाके लग जाती है और जयमल मेड़तिया घायल हो जाते हैं। तब चित्तौड़ के जो जो के अंदर जो सैनिक थे, वो बहुत हताश हो जाते हैं कि अपने जो सेनापति हैं, वो घायल हो चुके हैं, अब अपने क्या करेंगे? तब जयमल मेड़तिया कहते हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता है और युद्ध करना ही पड़ेगा अपने को। अब जौहर और साका जो है केसरिया वो अपने को करना पड़ेगा। तब जो के, के, जो जौहर होता है वो जो फत्ता जी सिसोदिया की जो पत्नी होती है फूल कुंवर वो जो जौहर करती है और जो केसरिया पहनते हैं वो फतेह राठौड़ फतेह सिसोदिया पहनते हैं। और जब जयमल मेड़तिया जो घायल हो गए थे संग्राम नामक बंदूक से अकबर की तो वो कहते हैं कि मेरे भी युद्ध लड़ने की बहुत इच्छा है लेकिन मैं घायल हो चुका हूँ मैं युद्ध नहीं लड़ सकता हूँ लेकिन मैं मरना तो चाहता हूँ लेकिन ऐसे ही नहीं मरना चाहता हूँ। मैं वीर गति जो की रणभूमि में मरना चाहता हूँ है ना? ऐसा वो बोलते हैं तो अब जो कल्लाजी राठौड़ होते हैं वो कहते हैं उनसे अपने चाचा जी उनके चाचा जी हैं जयमल मेड़तिया उनसे कहते हैं कि आप चिंता मत करो आप मेरे कंधों पर बैठ जाना और युद्ध लड़ना। तब तब युद्ध होता है अकबर और मेवाड़ की सेना चित्तौड़ की सेना के मध्य, जो कि चित्तौड़ की सेना से सिर्फ़ आठ हज़ार आठ हज़ार सैनिक ही बचे थे चित्तौड़ दुर्ग के अंदर और बाहर जो अकबर की सेना थी वो अड़तालीस हज़ार थी। लेकिन ऐसा माना जाता है कि उस युद्ध में जो अपने राजस्थान के वीर योद्धा हैं, जो अपने मेवाड़ के वीर योद्धा हैं, वो इतनी बहादुरी और इतने शौर्य से लड़े थे कि जो अकबर की अड़तालीस हज़ार सेना थी उसको भी उन्होंने धूल चटाने का उनको दिन में तारे दिखा दिए थे, है ना। तो और जो जयमल मेड़ती और जो कल्लाजी राठौर थे, है ना, ये चारों हाथों से लड़ते, दो हाथों कल्लाजी राठौर दो जयमल मेड़ते के चारों हाथों से युद्ध लड़ रहे थे। तो ऐसा दृश्य जब अकबर ने देखा तो आश्चर्यचकित हो गया और उसने कहा कि ये चार तोले लोक देवता देवता कौन है ये, है ना। तब पता चलता है कि वो जयमल मेड़तिया और कल्लाजी राठौड़ है। तो इनको चार तोले लोक देवता किसने कहा? तो वो अकबर ने कहा। और कब कहा है? तो पंद्रह सौ सड़सठ के चित्तौड़ के तीसरे साके के अंदर कहा है युद्ध में। और फिर जब ये जब पीछे से तलवार से वार करके जब इनका कल्लाजी राठौड़ और जयमल मेड़तिया को घायल कर दिया जाता है है ना। तो जब जयमल मेड़तिया भैरवपोल के पास गिर जाते हैं और वो वहीं बैठ जाते हैं, फिर जो कल्लाजी राठौड़ युद्ध करते हैं और किसी चैन के पीछे से वार करने पर इनका सर धड़ से अलग हो जाता है। जो कल्लाजी राठौड़ इनका सर धड़ से अलग हो जाता है, लेकिन फिर भी ये युद्ध करते रहते हैं। और जब इनका ये इतना दृश्य देखते हैं जब सामने से ना, तो वो भय से पीछे हट जाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने जो अपनी पत्नी को वचन दिया था कि मैं आपसे मिलने आऊँगा, तो इनका सर धड़ से अलग होने के बाद भी ये घोड़े पर सवार होकर इनकी पत्नी कृष्णकांता से मिलने जाते हैं। और ये जो कि रनेला में है ना, रनेला में इनकी मुख्य पीठ बनी हुई है, वहां पर इनकी जो पत्नी होती है कृष्णकांता, वो इनके धड़ के साथ वहीं पर सती होती है। तो इनकी मुख्य पीठ कहाँ है कल्लाजी राठौड़ की? तो वो है वहां पर रनेला में बनी हुई है, है ना। तो ऐसे वीर योद्धा हुए हैं अपने राजस्थान की भूमि, इनको इसलिए इनको लोक देवता कहा गया, इनको शेषनाग के अवतार भी कहा जाता है, है ना। ये कमध्वज कल्याण केहर आदि नामों से इनको जाता है। राजस्थान के प्रमुख लोक देवता हुए हैं, इनको लोक देवता में गिना जाता है। तो इनके प्रश्न भी बनते हैं आगामी परीक्षा में, बहुत सारे प्रश्न इनसे बनते हैं और पीछे वाले परीक्षा में देखा और देखिए अपन तो बहुत सारे प्रश्न इनसे संबंधित आए भी है कि इनका जन्म कहाँ हुआ है, इनको चार लोक देवता किसने कहा है। तो ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न है ताकि अपन ये, ये देख सकते हैं, है ना, कल्लाजी राठौड़ महाराज के बारे में। धन्यवाद। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे। धन्यवाद।